नमस्कार दोस्तों एक बार फिर से आपका स्वागत है दोस्तों नई वकेंसी जो की आपकी सबसे बड़ी वकेंसी बताई जा रहे थी दिल्ली विश्य विद्याले द्वारा जो लाइबरेरी साइंस के फिल्ड के विद्यारतियों लिए जो वकेंसी आई है उनमें जो सबसे बड़ी पोस्ट है यानि जिसके सबसे ज़्यादा पद है वो पोस्ट दोस्तों अब आई है हमारी चार नंबर वीडियो में तो हम इसकी बात करेंगे जो हमारी अंतिम पोस्ट रहेगी लाइबरेरी साइंस फिल्ड से रिलेटर दिल्ली विशवी दियाले द्वारा जो वकें है सफिशेंट पद हैं दोस्तों 109 पद बहुत काफी पद होते हैं जिसके अंदर लाइबरेरी अटेंडर है जिसका लेवल पेस के लहेगा दोस्तों लेवल पेस के लहेगा वन ठिक है यानि अठारा जार से सपन्जार नो सो तक आपके सल्दी रहने वाली है इसमें जनरल क कर सकता है क्या क्वालिफकेशन रहेगी उसकी बात करें लाइबरेरी अटेंडेड की तो जहां जो लाइबरेज साइस रिलेटर जो सुरुवात होता है तो वही इसके लिए लीजिबल है वही फरम बर सकता है जो बड़ी डिगरी रखते हैं वह तो बड़ी सकते हैं अब ब दूसरा मैंगा वोने पकार्री 2000 क्लास तुर्स होताँ और बात रहती कि जो इसने टीपलमा लृट्फ कर सकत भादी कर सकते हैं लिद् vert सिर्ट को साइंस की तो ये कर सकते हैं तो दोस्तों बड़ी क्वालिफिकेशन वाड़ा Automatically Equilate हो जाता है उससे बड़ी पद के लिए भी आवेधन कर सकता है और जो Certificate Level की पद है उनके लिए भी आवेधन कर सकता है यानि बेली बाड़ों के सबसे ज़्यादा थी कि बेली बाड़े फोरम लगा सकते हैं नहीं लगा सकते तो बिलकुल लगा सकते हैं जिनका केवल Certific Wright कि पर्ट किया तो वह बताते हैं कि आप नहीं बढ़ सकते टो वे ऐक तरह सकते हैं तो आप सकते हैं आपके पास है तो ठीक नहीं है तो कोई दिक्वताना साट है यह सबढ़ है तो भोभी अच्छी बात है यह दोस्तों कॉमपन क्वालिफकेश्ट मिटतर नहीं है यह होन के लिए 10 और सेड़ीजन रहेगी के फोरम लगा सकता है और सेर्टिफ्केट जिसका पेरिंग बेसे दोस्तों इसने नहीं कि इसने रहे?! हैं दोस्तों विएम्य मृस्टी के कोटा की आई होए हरे एक स्ट्रेट कि अपनी ओपनी यृवरीं सीक्स मन्थ पूर्स हना उसकता है और सैक्टिकेट टेंडेट के लिए टैंथ और सेलिस सर्टिफिकेट चाहिए यह तो होगी क्वालिफकेशन अब सर एक्जाम पैटन क्या रहेगा स्कीम ऑफ एक्जामनेशन तो बिल्कुल लाइवरेडी टेंडेट के लिए भी एक्जाम होगा आपका जिसमें केवल टेंडेटों क्येशन आएंगे आप्जेक्ट्व टाइपivan रहेंगे अब टे ट्याम होंगे तीन गंट की संप्रामIELफ करते दो तो वो 5 subject में हैं दोस्तों अलग अलग 5 subject में पहला subject आता है library aptitude यानि library science related question पूछे जाएंगे कितने 50 और कितने नंबर के 100 नंबर तो मान सकते हैं या दोस्तों 50 question सबसे ज़्यादा library science के ही पूछे जाएंगे सबसे ज़्यादा weightage भी library science का है यानि 100 नंबर की केवल library science आएगी इसके लावा जंदल awareness क्रण जीक के आएगी 25 question 50 नंबर की reasoning आएगी 25 question 50 नंबर की math आएगी 25 question 50 नंबर की English show भी है वो आप फिल कर सकते हो 500 question होगे 300 नंबर के एक बात और one upon four negative marking भी रहने वाली है दोस्तों यह बात आप ध्यान रखना one upon four negative marking भी रहेगी डेट सो question पे ठीक है 300 नंबर का आपका पेपर होगा केवल एक सिंगल पेपर होगा दोस्तों हर वेकेंसी के लिए हम पर फाइस्ट पेपर सेकेंड डिस्क्रिप्टिव टेस्किल टेस्ट यह वगेरा इतना मेंटर था और उनमें पोस्टेज भी इतनी नहीं थी लेकिन इसमें लाइबरेडी टेंडर में 109 पोस्ट है और केवल एक सिंगल पेपर से आपकी मेरिट बनेंगी दोस्तों यह डिटेल सलेबस है कि लाइबरेडी एप्टिटूट दे दिया दोस्तों तो लाइबरेडी साइंस से कहीं से भी क्योश्चन आ सकता है जन्रल अवेर नेस रिजिन पेपर सेकिंड भी रहेगा पेपर सेकिंड में क्या रहने वाला है आपको बता दूं मैं पेपर सेकिंड दोस्तों आपका डो भाघों में रहेगा पेपर सेकेंड आपका किनने भाघों में रहेगा दोस्तों हैं तो डोस्तों आपके इस में केवल सिंगल पेपर रहेगा यह इस ली धालेपनफ confinasi का इंदर क्वालिफ़ोई मार्क्स रखा है रिटन टेस्ट में हर केटगरी के लिए तो 45% मार्क्स होना चीए आपका अन्रिजर्वर्ड के लिए OBC के लिए 35% और OBC के लिए 40% और SSTPW के लिए 35% यानि यह मिनिमम् क्वालिफकेशन जो भी क्वालिफाई मार्क्स है यह होनी चीए अगर यह क्वालिफाई करते हो तो यह आपकी पूरी कॉपी इवलेट की जाएगी ही 1 पॉन 4 देखो दोस्तों नेगीटीव मार्किंग भी लिख रखा है वह क्वालिफाई रिटन टेस्ट जो क्वालिफाई करेगा रिटन टेस्ट फिर ही मेरिट लिए अगवाह थिक्क का दोस्तों मेरिट लिस्ट के अकोर्डिंग यह आपका सेलेक्शन होगा 109 खुल बात करें कि आपÓर कार यह normal दोस्तों कि और बात करें कब से कब तक रहेगी तो 23 स्वारवरी से लेकर से 26 मर्ज तक काप फोरन लगा सकते और 17 मर्ज तक प्रम मार्फ कर सकते और कुछ गलती रहा जाती। कुछ मार्पेशन करना हो तॉइश्स से लेकर 20 दोस्तों 600 रुपे फिस रहने वाली है यह थी दोस्तों आपकी अंतिम अगेंसी दिल्ली विश्य विद्याल्य द्वारा जो एंटी एक्जाम करवाएगा इसका लाइब्रेरी अटेंडेट की दोस्तों तो पुल मिलाके देखो 109 पद आपने देखे लाइब्रेरी अटेंडे और कुल 147 पद पे दोस्तों आपकी यह वेकेंसी है जो लाइब्रेरी साइंस के फिल्ड के जिसके एम लिप कि यह हर एक्जाम में फोर्म लगा सकता है तो एक से ज्यादा पोस्ट के लिए भी आवेदन कर सकता है कंडिडेट लिए एक से ज्यादा आवेदन नहीं कर सकता ह ठीका नहीं तो फॉर्म आपके रिजेक्ट हो जाएंगे सभी फॉर्म रिजेक्ट हो जाएंगे तो दोस्तों कोशिश यह रहेगी कि इस यूट्यूब चैनल के मादेम से आपको लाइब्रेरी एंड इंफॉर्मेशन साइंस के जो भी टोपिक्स हैं कंसेट आप लाइब्र साइंस लाइब्रेरी एड्मिनिस्टेशन लाइब्रेरी मेनेजमेंट लाइब्रेरी के सैंस क्लासिफकेशन के टालोगिंग तोटली आपको कवर करवाने की कोशिस रहेगी तो यूट्यूब चैनल मादेम से जल्द ही आपके लिए क्लासेज भी सुरू हो जाएगी तो जो भी लाइब्रेरी सैंस लेलेटर वेकेंसी आती है आपको यूट्यूब चैनल के मादेम से उपलब्द करवा दी जाएगी धन्यवाद दोस्तों